नमस्कार दोस्तों, Easy naukri YouTube channel पर आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत है। RRB ALP second और RPF के लिए 30 डेज का क्रैश कोर्स जो कि शुरू किया है, जिसमें हम बात कर रहे हैं विज्ञान से संबंधित बेसिक और इंजीनियरिंग से रिलेटेड क्वेश्चंस को लेकर, क्योंकि ALP second में बेसिक और इंजीनियरिंग से रिलेटेड आएगा और कुछ क्वेश्चन जो कि RPF के लिए फिजिक्स के इंपॉर्टेंट हो सकते हैं वो भी मैं इसमें शामिल कर रहा हूं। तो दोस्तों ये पार्ट सेकंड है, निश्चित रूप से आपको अच्छा लगेगा और इसमें से काफ़ी क्वेश्चन पहले जो परीक्षाएं हुई हैं उनमें भी पूछे जाते रहे हैं। सभी क्वेश्चंस का Pdf आप easynaukri.org site से प्राप्त कर सकते हैं या आप हमारे telegram ग्रुप @easynaukri से जुड़ सकते हैं। दोनों के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, वहां से आप Pdf file प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों पहला सवाल हम शुरुआत कर लेते हैं। दूध से मथने से क्रीम अलग हो जाने का कारण क्या है? विकल्प है आपके सामने घर्षण बल, अपकेंद्र बल, गुरुत्व बल या श्यान बल। दोस्तों अगर हमें दूध से अगर क्रीम निकालनी हो तो वो किनारों पर आपने देखा होगा मथसी जाती है, यानी कि इकट्ठा हो जाती है। तो दोस्तों वो कारण होता है, उसका जो कारण है वो है अपकेंद्र बल। इसका जो सही जवाब है वो है अपकेंद्र बल के कारण दूध से मथने की ये क्रीम अलग होने की प्रक्रिया शामिल होती है। इसी तरह से दोस्तों वॉशिंग मशीन का भी सिद्धांत इसी सिद्धांत पर कार्य करता है। तो इन चीज़ों को आपको विशेष रूप से याद करना है। ज़्यादातर ALP की फर्स्ट की जो परीक्षा हुई थी उसमें इसी तरह के क्वेश्चन आए थे। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। जब जल को 0 डिग्री सेल्सियस पर से 10 डिग्री सेल्सियस तक गर्म किया जाए तो उसके आयतन पर क्या प्रभाव पड़ेगा? विकल्प है आपके सामने, बढ़ जाएगा, घट जाएगा, पहले घटेगा फिर बढ़ेगा या अचल रहेगा यानी कि न्यूट्रल। तो दोस्तों इसका जो सही जवाब है वो पहले घटेगा और फिर बढ़ेगा। देखिए अगर हम 0 से 10 डिग्री की बात करें तो 0 से 4 डिग्री तक तो हमेशा जो जल का आयतन है वो हमेशा घटेगा, लेकिन जैसे जैसे वो 4 डिग्री से ऊपर 10 डिग्री के बीच जाएगा वो फिर बढ़ने लगेगा। तो इससे हम कह सकते हैं कि पहले अगर उसका तापमान 0 से 4 डिग्री के बीच रहता है तो वो घटेगा, और अगर 4 से ऊपर जैसे जैसे आता है वो बढ़ने लगता है। तो पहले घटेगा फिर बढ़ेगा। ठीक है, अगले सवाल की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, एक खिंचे हुए स्प्रिंग में कौन सी ऊर्जा होती है? गतिज ऊर्जा, प्रत्यास्थ स्थिति ऊर्जा, वैद्युत ऊर्जा या चुंबकीय ऊर्जा। तो दोस्तों विकल्प जल्दी से जल्दी कमेंट करिए और सही जवाब देख लेते हैं। सही जवाब है इलास्टिसिटी। स्थिर ऊर्जा जो होती है वो खिंचे हुए स्प्रिंग में उपस्थित होती है। ठीक है, इस तरह का खिंचा हुआ स्प्रिंग होगा, लेकिन वो खिंचा हुआ होगा और खिंचा हुआ में क्या होती है? इलास्टिसिटी या प्रत्यास्थ। और इस तरह की स्थिति में जो प्रक्रिया जो संपन्न होती है उस प्रक्रिया में वो कोई गतिमान तो होती नहीं है, इलास्टिक खिंची हुई है लेकिन वो स्थिर है, इसीलिए उसमें स्थिर ऊर्जा होगी।
अगला क्वेश्चन है, यदि 100 वाट का एक बिजली का बल्ब 4 घंटे के लिए उपयोग किया जाता है तो कितनी विद्युत ऊर्जा यूनिट खपत होगी? बहुत सारे स्टूडेंट इसमें सीधे सीधे चकरा जाते हैं। विकल्प है आपके सामने 400 यूनिट, 25, तीसरा है 4 और चौथा है 0.4 यूनिट। तो दोस्तों अगर 4 घंटे 100 वाट का बल्ब जलता है तो 4 गुणा 100 यानी कि कुल हो गए 400 वाट, और 400 वाट कितने पर निकालेंगे हम? 1000 वाट पर। इक्वेशन को सॉल्व करेंगे तो 0.4 वाट जो 0.4 यूनिट है वो आपका सही विकल्प के रूप में सामने आ जाएगा। अगला सवाल है, एक रडार जो एक दुश्मनों को विमानों को मौजूदगी का पता लगाने के लिए किया जाता है उसमें किस तरह की किसका उपयोग किया जाता है? दुश्मनी अगर कोई विमान हमारे देश पर आक्रमण कर रहा है तो उस सीरीज में हमारे देश की जो सैन्य व्यवस्था है वो किस तरह से उन विमानों पर नजर रखती है, किन वेव्स के कारण? तो पहला है लाइट वेव्स या प्रकाश तरंगें, दूसरा है रेडियो तरंगें, तीसरा है साउंड वेव्स और चौथा है अल्ट्रासोनिक वेव्स या अल्ट्रासोनिक तरंगें, पराध्वनिक तरंगें भी कहते हैं। तो दोस्तों सही जवाब है इसका रेडियो तरंगें। जिन लोगों ने रेडियो तरंगें कहा है बिल्कुल सही कहा है। दोस्तों ये बेसिकली विमानों पर विमानों की मौजूदगी होने का संकेत प्रोवाइड कराती हैं। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। दोस्तों RDX का जो आविष्कार है वो किसने किया? RDX आप सभी मानते हैं एक विस्फोटक होता है, उसका आविष्कार किसने किया? अल्फ्रेड नोबेल ने, सोडी ने, बार्गिलिन ने या हेनिंग ने? तो दोस्तों सिंपल है, सीधा सीधा है, इसका जो सही जवाब है वो है हेनिंग ने। हेनिंग ने RDX का आविष्कार किया। अगले सवाल की ओर चलते हैं। चुंबकीय फ्लक्स घनत्व की SI में इकाई या यूनिट क्या है? गॉस है, टेस्ला है, एस्टर्ड है या बेबर है? तो दोस्तों सीधा सीधा सवाल है, अगर SI unit में चुंबकीय फ्लक्स घनत्व की बात करते हैं या चुंबकीय फ्लक्स नहीं, चुंबकीय फ्लक्स घनत्व की बात हुई है। बहुत सारे लोग बेबर लगाए आएंगे निश्चित रूप से अगर चुंबकीय फ्लक्स की बात करेंगे, लेकिन जब हम चुंबकीय फ्लक्स घनत्व की बात करेंगे तो दोस्तों इसका जो सही जवाब है वह है टेस्ला। ठीक है, तो आपको इन चीजों को याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, DC generator किस आधार पर कार्य करता है? फैराडे लॉ या फैराडे के विद्युत चुंबकीय प्रेरण का जो नियम है, ओम्स लॉ या ओम के नियम पर, लेंज के नियम पर या न्यूटन के नियम पर? तो दोस्तों डीसी जनरेटर जो होता है ना, वो जो एसी करंट होता है उसे डीसी में बदलने का कार्य करता है, और ये बेसिकली फैराडे के विद्युत चुंबकीय जो प्रेरण है उसको रिप्रेजेंट करता है। तो सही जवाब है फैराडेज लॉ। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, एक ट्रांजिस्टर के निर्माण में क्या प्रयुक्त होता है? एल्युमिनियम, तांबा, सिलिकॉन, चांदी। तो दोस्तों जिन लोगों ने ट्रांजिस्टर को बड़े ध्यान से पढ़ा होगा तो उन्होंने ये शब्द भी पढ़ा होगा कि सिलिकॉन का बहुत ही ज़्यादा यूज हुआ है। तो ट्रांजिस्टर के निर्माण में प्रयुक्त पदार्थ है सिलिकॉन।
दूरसंचार, अगला क्वेश्चन है, दूरसंचार के लिए किस तरह के तरंगों का उपयोग किया जाता है या टेलीकम्युनिकेशन के लिए किस तरह की तरंगों का यूज किया जाता है? तो दोस्तों जो सबसे ज़्यादा बात करें इसमें विकल्प है हमारे का visible light, infrared rays, ultra या पराबैंगनी तरंगें या माइक्रो तरंगें। तो दोस्तों अगर हम टेलीकम्युनिकेशन की बात करें तो टेलीकम्युनिकेशन की जो आवृत्ति सबसे अधिक होती है वो है माइक्रो तरंगों के रूप में। जिन लोगों ने माइक्रो तरंगें कहा है वो सही है। ये दोस्तों 200 MSZ से 2000 KWZ तक ये तरंगें होती है। ठीक है, तो सही जवाब है दूरसंचार के लिए प्रयुक्त तरंगें होती हैं।